हेलो बच्चा लोग, क्या हाल चाल, सब बढ़िया? तो आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, किरचॉफ लॉ। ये किरचॉफ जो आया था ना, वो जाते जाते दुगो लॉ दे के चला गया है, बचवा सबको पूरा परेशान कर दिया। अब यही जो दुगो लॉ है ना, वो पांच नंबर में पूछते रहता है। पूरा बच्चा सब, पूरा देश दुनिया परेशान हो कि पांच नंबर में ही पूछ रहा है। तो ये क्वेश्चन अधिकतर आपको फाइव मार्क्स में मिल जाएगा। तो चलिए समझते हैं किरचॉफ लॉ को। इंग्लिश मीडियम का ये लेक्चर होगा, हिंदी मीडियम में हम बता चुके हैं, ठीक है। तो देखिएगा, ये होगा आपका electric current, electric current, electric current का लेक्चर, लेक्चर नाइन है ना। तो इसमें हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, इसमें हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Kirchhoff's law. ये टॉपिक ई वाला पूरा इंपॉर्टेंट है बच्चा लोग, ई वाला पांच नंबर तो डन आ गया, तो सीधे के नंबर पांच नंबर। अब देखिएगा इसमें के गो रूल बनाया है बुआ लोग, टोटल दुद्दू को अपना, एगो से उसका काम नहीं चला ना, दूसर का भी देंगे, तो इसमें टोटल दो गो लॉ है, ठीक है। टोटल किरचॉफ दो गो लॉ दे दिया, दो गो लॉ आ गया। पहला लॉ का नाम है किरचॉफ का करंट का लॉ है, करंट वाला, कुछ करंट का सीन होगा, क्या होगा वो तो बताएंगे ना। चलिए, तो पहला लॉ हम लिखते हैं, पहला फर्स्ट लॉ है किरचॉफ का, फर्स्ट लॉ उसको कहते हैं शॉर्टकट में किरचॉफ का करंट केसीएल, केसीएल मतलब किरचॉफ का करंट लॉ, केसीएल किरचॉफ का करंट लॉ। इसको ऐसे भी कहते हैं, इसको ये भी कहते हैं junction rule, junction rule. Kirchhoff का करंट लॉ, जंक्शन या रूल कह लेते हैं। ये जंक्शन का रूल क्या है इसमें, ठीक है। किरचॉफ लॉ का ये, केसीएल का ये, जंक्शन रूल का ये, सब एक के चीज है, ठीक। पहला इसका किरचॉफ का, तो बहुते बच्चा बोला जंक्शन, बोले अरे जंक्शन नहीं समझते हैं, पटना जंक्शन, अरे दिल्ली जंक्शन, ये सब है ना। देखिए ई वाला बुआ सब जंक्शन है, इसको जंक्शन कहते हैं। जंक्शन पे क्या होता है, करंट आया और चला गया, जैसे ट्रेन आया और चला गया। ट्रेन आया, जंक्शन पे रुका, सब चाय नाश्ता पानी किया और फिर वहां से खुल के चल गया। ट्रेन आएगा जाएगा। ई देखिए पटना से ई ट्रेन आ रहा है, मुगल सराय रुका है, मुगल सराय जंक्शन पे सब चाय पानी नाश्ता उस्ता किया और उसके बाद निकल गया दिल्ली। जयपुर से आ रहा है और ट्रेनवा रुका किन्ने, मुगल सराय जंक्शन पे, अब पहुंच गया पटना। तो जितना ट्रेनवा जेन्ने जेन्ने से आएगा वो रुकेगा थोड़े, वो तो निकल जाएगा ना, निकल जाएगा, है ना, रुकने वाला बात नहीं है। तो जंक्शन क्या है, जंक्शन एगो ऐसा पॉइंट है जहां पे सब रूट से टर, ट्रेन जो है मिल जाता है। जयपुरो वाला ट्रेन यहां पे आएगा, कलकत्ता वाला भी और दिल्ली वाला भी, सब जाके यहां पे मीट करता है। और मीट करके फिर अपना चाय पानी नाश्ता उस्ता हुआ होगा सब बच्चा लोग का यहाँ पे, और तब वहां से निकल जाता है। तो ट्रेनवा भूल जाइए बुआ, असली में ट्रेन के जगह लगा दीजिए करंट। जंक्शन रूल में देखेगा होता क्या है, बोलता है कि कोई पॉइंट पे, कोई जंक्शन पे जितना करंट टोटल आ रहा, ठीक है, जैसे मान लेते हैं ये कोई जंक्शन है, ठीक है, ये कोई जंक्शन है, इस पे करंट आ रहा है I one, इस पे आ रहा है I two, ठीक है, I one आया, आई टू आया, I three निकल गया, जंक्शन को छोड़ दिया, इस जंक्शन को I three छोड़ दिया, आ इधर से जो करंट छोड़ा है वो है आई फोर। तो बोला क्या गया, जितना करंट जंक्शन पे आएगा टोटल करंट, उतना ही करंट बाहर निकल जाएगा। क्या? जितना करंट जंक्शन पे आएगा उतना ही करंट बाहर निकल जाएगा। मतलब sum of current entering the junction, तो इंटरिंग द जंक्शन के को करंट है, I one है, आई टू है। Sum of current entering the junction will be equal to sum of current leaving the junction. मतलब इंटरिंग द जंक्शन क्या है, I one total current कितना इंटर कर रहा है जंक्शन पे, I one plus I two, और बराबर हो जाएगा यह sum of current entering the junction equal to sum of current leaving the junction, मतलब I three plus I four. ये इतना इंटरिंग है और ये इतना लीविंग है। तो इसी को कहा जाता है केसीएल, किरचॉफ का करंट लॉ। क्या ये कहता है, स्टेट करता है, it states that sum of current entering the junction is equal to sum of current leaving the junction. ये इसका पहला लॉ कह देता है, पहला लॉ कह देता है, ठीक है। तो ये इसका पहला लॉ हो जाएगा। तो ध्यान से देखिएगा, क्या स्क्रीन थोड़ा ठीक कर रहे थे, तो देखिएगा लिख देते हैं, it states that, लिखिए बुआ लोग, लिखिए लिखिए लिखिए, मारिए पच पच नंबर एकदम, मारिए बिहार बोर्ड में एकदम सीधे मारिए टॉप। देखिएगा, it states that, it states that sum of current, sum of current entering the junction, जितना जंक्शन पे आ गया है करंटवा, जितना जंक्शन पे आया है total current, it state that sum of current, total current entering the junction, entering the junction is equal to, is equal to sum of current leaving the junction, leaving the junction, leaving the junction. तो ये केसीएल कहता है। अर्थात कहने का मतलब, मान लीजिए ये कुछ सर्किट है, एक ये सर्किट है, ठीक है, एक ये सर्किट है, इसमें कोई रेजिस्टेंस लगा हुआ होगा, बल्ब, पंखा उंखा, फ्रिज उरिज कुछ लगल होगा। यहां पे एक सर्किट ये है, एक सर्किट ये है, एक सर्किट ये है, तो यहां पे लगल है टीवी, बच्चा सब शक्तिमान देख ले है। यहां पे बल्ब उल्ब लगल है, सब बैठा हुआ है बल्ब में, यहां पे सब आग उगता पड़ा, हीटर लगा के बैठा हुआ है। तो यहां पे देखिए, यहां पे ये देखिए करंट इसमें आ, आ रहा है I one, इसमें आ रहा है आई टू, इसमें निकल गया, ई जंक्शन है, ठीक है, ये है I three और इसमें से निकल गया आई फोर। तो हम क्या कहेंगे, sum of current entering the junction, that is, that is I one plus I one plus I two, ये दोनों सम ऑफ करंट है जो कि इंटरिंग कर रहा, is equal to बुआ sum of current leaving the junction, मतलब I three plus I four. तो ये आपका होता है किरचॉफ का फर्स्ट लॉ, केसीएल लॉ। उतार लीजिए, ये है केसीएल लॉ। हो गया बच्चा लोग। चलिए आइए थोड़ा देखा जाए किरचॉफ का सेकेंड लॉ। सेकेंड लॉ, किरचॉफ का सेकेंड लॉ। तो देखिए आप, सेकेंड लॉ समझने से पहले इस पे एक न्यूमेरिकल हो जाए। देखिएगा, मान लेते हैं ये है कोई सर्किट तार, इधर कोई टीवी भी लगाया होगा, मान लेते हैं करंट है I one, कितना दो एम्पियर, दो एम्पियर इधर से करंट आ रहा है, दो एम्पियर इधर से करंट आ रहा है, ये इधर से आ रहा है करंट तीन एम्पियर, ऐसे इधर जा रहा है चार एम्पियर, ये रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इधर से करंट जा रहा है पांच एम्पियर, ठीक है। एक और आपका बना दिए सर्किट, ये हो गया, इधर से आ रहा है दो एम्पियर, मतलब जंक्शन पे जा रहा है। तो आपको पता करना है इस ब्रांच में, इस सर्किट में करंट कितना जा रहा होगा। You have to find out the value of current in this circuit. ये भी बताना है कि ये अंदर आ रहा है जंक्शन की ओर या जंक्शन से लीव कर रहा है, ये जंक्शन में इंटर करेगा या जंक्शन को छोड़ेगा, ये भी बताना है। तो देखिए सिंपल सा बात है, हम मान लेते हैं कि इसमें करंट जो है आई है, जो कि जंक्शन को लीव कर रहा है, ठीक है। अगर आई का मान जो वैल्यू मिलेगा वो प्लस में आ जाए तो मेरा मानना सही था, ये लीव ही करेगा। लेकिन बुआ अगर करंटवा का डायरेक्शन, जो करंट का जो वैल्यू है वो माइनस आ जाए ना, अगर करंटवा का जो वैल्यू माइनस आ जाए तो मेरा मानना गलत हो जाएगा। मतलब हम मान के चले थे लीव, लेकिन हो जाएगा आंसर कहां इंटर कर रहा है। तो आइए हम मान के चलते हैं लीव कर रहा है। अगर पॉजिटिव आता है तो एकदम बम बम भोले, बम बम भोले, एकदम पूरा एकदम खुश बच्चा सब कि हाँ लीव कर रहा था। लेकिन अगर निगेटिव आया तो कहानी पलट जाएगा। तो किरचॉफ का फर्स्ट लॉ क्या कहता है, sum of current entering the junction. तो from, from KCL law, केसीएल लॉ क्या होता है केसीएल लॉ? तो देखिए sum of current entering the junction, entering में कौन कौन है? दो आ रहा है जंक्शन में, चाय पानी नाश्ता करेगा चल देगा। चलिए आ रहा है तीन एम्पियर, आ रहा है दो एम्पियर, ये तो इंटरिंग था। लिविंग बोलिए, लिविंग में चार, पांच और प्लस आई, ठीक है, तो कितना हो जाएगा? तीन दो पांच दो सात बराबर नौ प्लस आई, तो आई बराबर हो जाएगा माइनस दो। बाप रे, कहानी ये पलट गया बुआ। करंट माइनस में आने का मतलब मेरा मानना गलत था कि ये लीव कर रहा है, ये क्या कर रहा होगा? जंक्शन में इंटर कर रहा होगा, तो इसलिए हम इसको कह देते हैं ये इंटरिंग the junction हो गया, मेरा मानना गलती हो गया, entering the junction, entering the junction. तो एक क्वेश्चन भी कर दिए किरचॉफ फर्स्ट लॉ पे, ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए अगला हम लोग करेंगे इस किरचॉफ का दूसरा लॉ, किरचॉफ का दूसरा लॉ। टेंशन वाला बात नहीं है, वो एकदम मस्ती में बन जाएगा, कोनो टेंशन लेने का बात नहीं है। तो आइए बुआ, किरचॉफ का दूसरा लॉ, केवीएल सेकेंड लॉ कहिए इसको, सेकेंड लॉ कहिए, या फिर इसको केवीएल कहिए, किरचॉफ का वोल्टेज लॉ, या फिर इसको लूप रूल कहिए, इसको लूप रूल भी कहते हैं, ठीक है, लूप रूल। अब ये होता क्या है, ये कहता क्या है, तो सुन लीजिएगा। ये कहता है कि किसी क्लोज्ड लूप में, किसी क्लोज्ड लूप में मान लेते हैं यहां पे वोल्टेज है, वोल्टेज प्लस माइनस यहां मान लेते हैं we one है, यहां पे वोल्टेज है प्लस माइनस मान लेते हैं we to है, यहां पे वोल्टेज है प्लस माइनस मान लेते हैं we three है बुआ।
तो ये बोलता क्या, मान लेते हैं यहाँ पे रेजिस्टेंस है, कोई आर लगा हुआ है, ठीक है। अब ई वाला लॉ जो है ना बुआ, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट काहे हो जाता है। देखिए कभी-कभी ऐसा ऐसा सर्किट दे देगा ना कि आप सीरीज और पैरेलल नहीं पकड़ पाइएगा, एकदम पूरा लफड़ा में फंस जाइएगा, रात दिन पूरा जिंदगी बीत जाएगा पकड़े में कि सीरीज है कि पैरेलल है। तो इस सर्किट को कहा जाता है कॉम्प्लेक्स सर्किट। कॉम्प्लेक्स एकदम पेचीदा है, कॉम्प्लेक्स है, नहीं पकड़ाएगा बुआ, कतनो एकदम मेहनत कर लीजिए, कतनो मेहनत कीजिए, जिंदगी बीत जाएगा, वो पकड़ाएगा नहीं। तो इसीलिए आया केवीएल। केवीएल से आप कभी भी इसमें करंट कितना फ्लो हो रहा है, रेजिस्टेंस का वैल्यू क्या है, सब कुछ पता चल जाता है। कितनों कॉम्प्लेक्स सर्किट दे दीजिए, कतनो कॉम्प्लेक्स पेचीदा ऐसा दे दीजिए, चाहे ऐसा दे दीजिए, चाहे ऐसा दे दीजिए, कितनों कॉम्प्लेक्स सर्किट दीजिए। तो ये इसलिए लाया गया, कॉम्प्लेक्स सर्किट के लिए इसका काम ही आएगा ना। तो बचवा सब तो सीरीज अब पैरेलल पढ़ के काम चला था, लेकिन अब ई आ गया बुआ तो तब काम आता है जब एकदम सर्किट एकदम पेचीदा है, कॉम्प्लेक्स है, एकदम टेंशन बढ़ा देगा। तो अब देखिए ये कहता क्या है कि किसी, ध्यान से सुनिएगा, कहता क्या है कि <clears throat> किसी लूप में जो है, लूप माने ये एक लूप हुआ, ये दो लूप हुआ, ऐसे ये तीन लूप हुआ, चाहे ई वाला एक अलग लूप हो गया, है ना। तो बोला जाता है कि किसी लूप में जो वोल्टेज का ऑल्जेब्राइक सम होता है, मतलब कह लीजिए वोल्टेज का मतलब ये है V1 है ना, तो V1, V2, V3, ठीक है, इन सब का ऑल्जेब्राइक सम, आ, इसका वोल्टेज क्या हो जाएगा, अगर मान लेते हैं करंट है I, तो इसका वोल्टेज हो जाएगा ओम के नियम से, ओम्स लॉ से I into are, तो I into are, ये सबका ऑल्जेब्राइक सम क्या होता है, हो जाता है जीरो, ठीक है। मतलब किसी लूप में, कहता क्या है, तो ध्यान से सुन लीजिएगा बुआ, कहता है कि किसी लूप में, ठीक है, या क्लोज्ड पाथ में, क्लोज्ड पाथ में जो sum, algebraic sum of voltage हो जाता है ना इन अ नेटवर्क, ये सब नेटवर्क है, इन अ नेटवर्क, ये सब नेटवर्क है, कितना सर्किट है कॉम्प्लेक्स टाइप का, उस सम ऑफ वोल्टेज जो हो जाता है ना टोटल, वो हो जाता है जीरो किसी क्लोज्ड लूप में। क्लोज्ड लूप में टोटल वोल्टेज का अलजेब्राइक सम कितना? जीरो, यही तो है। मतलब सिंपल भाषा में ये कहता है बुआ कि क्लोज्ड लूप में जो टोटल वोल्टेज होता है, वोल्टेज का सम, अलजेब्राइक सम, वो कितना हो जाता है? वो हो जाता है जीरो। मतलब यहां पे हम लिखेंगे कैसे किरचॉफ का, जब इस पे न्यूमेरिकल करेंगे एक दो तो बहुत ज्यादा क्लियर हो जाता है। तो देखिएगा कहता क्या है, it states that, it states, कहता क्या है, it states that the algebraic sum of, बोलिए, voltage around a closed loop, around a closed loop, closed loop में, around a closed loop in a network, network में लूप कहां मिलेगा? नेटवर्क में मिल रहा था, देख रहे हैं ना, ये देखिए ये सब नेटवर्क है और ये सब एक लूप, दो लूप, तो ये लूप कहां मिल रहा है? ये सब नेटवर्क में मिल रहा है, मतलब सर्किट, नेटवर्क का ये चाहे सर्किट का ये। Around the close loop in a circuit या इन अ नेटवर्क भी कह सकते हैं। क्या बोले? It states that the algebraic sum of voltage around the closed loop in a circuit is equal to zero, is equal to zero. मतलब क्या हुआ कि इसका मतलब सम, अलजेब्राइक सम किसका? वोल्टेज का, वो कितना होता है क्लोज लूप में? जीरो। किसमें?
क्लोज्ड लूप में जो वोल्टेज का सम होता है वो कितना होता है? ज़ीरो। तो ये होता है बुआ सेकेंड लॉ, केवीएल इसको कहा जाता है, किरचॉफ का वोल्टेज लॉ। क्या कि एगो बंद रास्ता में बुआ, टोटल बंद पथ में, बंद पाथ में जो वोल्टेज का सम होता है वो कितना हो जाता है? ज़ीरो। बस इतना ही तो है। तो इसको हम उतार लेंगे बाबू, उतार लेंगे, उतार लीजिए। चलिए उतर गया होगा। अब इसमें न्यूमेरिकल बनाने के लिए वोल्टेजवा ऐसी ले लीजिएगा। इसमें वोल्टेजवा लेने के लिए पूरा मेहनत करे पड़ेगा। बचवा सब सोचा हो गया, पूरा कॉपी बंद कर ले, खुशी खुशी से घर जा रहा है, हो गया पांच नंबर फिक्स फिक्स। लेकिन बुआ जब तक साइन कन्वेंशन इसका नहीं पड़ी है कि वोल्टेज प्लस ले कि माइनस ले, कैसे लीजिएगा, तो उसके लिए चार गो फोटो है साइन कन्वेंशन। आ उ मालूम नहीं है ना तो बेकार है बुआ, किरचॉफ लॉ बेकार है एकदम, माने कि कुछ बनबे नहीं करेगा, न्यूमेरिकल बनबे नहीं करेगा। तो उसमें हमको पढ़ना पड़ेगा क्या, साइन कन्वेंशन, तबे जाके बचवा सब मेरा पूरा न्यूमेरिकल कर देगा। तो देखिए ध्यान से देखिएगा जी, पूरा फुल गहराई में समझिए, समझिए बुआ समझिए। देखिए क्या साइन कन्वेंशन, वोल्टेज कब प्लस लेंगे कब माइनस लेंगे। देखिए पहला, ये कोई क्लोज लूप का, क्लोज पाथ का ये कोई हिस्सा है, ठीक है, इसमें लगल होगा एगो रेजिस्टेंस आर, आ करंट मान लीजिए वो पथवा में, पाथ में करंटवा ऐसे जा रहा था, और ई है हम मान के चलते हैं अगर हम भी करंट के ही डायरेक्शन में चले, करंट के ही डायरेक्शन में चले, तो वोल्टेज हम जो लेंगे V is equal to, समझ जाइए, अगर हम करंट के रास्ता में चल दे, जिन्ने करंट उन्ने उन्ने हम, जिधरे करंट जाएगा उधरे हम, तब वोल्टेजवा जो हम लेंगे वो ले लेंगे क्या, माइनस आई इंटू are. ये पहला कहानी। दूसरा, अगर ये है रेजिस्टेंस, करंट ऐसे आ रहा है और हम जा रहे हैं बुआ ऐसे ऐसे, तो करंट का मेरे साथ एकदम भयानक धक्का मार देगा हमको करंट। जैसी करंट के साथ धक्का लग जाए, टक्कर मार दे बुआ, टक्कर, धक्का जैसी करंटवा हमको मार देगा ना, तब वोल्टेज लेंगे प्लस में, V is equal to I into R. I into R क्या है, वोल्टेज है ना, है, है ना। चलिए अब देखिएगा तीसर का, अगर कोई क्लोज लूप में ऐसा पाथ है जिसमें कोनो बैटरी लगल है, बैटरी जिसका एगो टर्मिनल प्लस आ एगो टर्मिनल माइनस, मान लेते हैं इसका वोल्टेज है V, ठीक है, आप ऐसे चल रहे हैं, ठीक, आप ऐसे चल रहे हैं, तो आप जो वोल्टेज लीजिएगा वो हमेशा अपने से दूर वाला टर्मिनल का देखिएगा। आपसे दूर कौन टर्मिनल है बुआ, बचवा से दूर टर्मिनल माइनस वाला है, प्लस वाला नजदीक है, तो वोल्टेज ले लेंगे माइनस भी, प्लस भी नहीं, माइनस भी, अपने से दूर वाला। चौथा साइन कन्वेंशन है, साइन कन्वेंशन लिख रहे हैं, चौथा बुआ साइन कन्वेंशन हो जाएगा कि अगर आप ऐसे चल रहे हैं, ठीक है, ऐसे चल रहे हैं और ये कोई बैटरी लगा हुआ है, ई है माइनस, ई है प्लस, इसका वोल्टेज है भी बैटरिया का, तो अब वोल्टेज क्या लीजिएगा, अपने से दूर वाला, तो वोल्टेज जो ले लेंगे V बराबर प्लस भी, हमेशा अपने से दूर। यही साइन कन्वेंशन है बुआ, आ इसी साइन कन्वेंशन पे हमारा न्यूमेरिकल बनेगा। चलिए आइए बुआ एगो न्यूमेरिकलो करके दिखा देते हैं इस पे। चलिए देखिएगा, मान लेते हैं को कोई नेटवर्क है, कोई सर्किट है, सर्किट में ये लूप है, देखिएगा सर्किट में ऐसा एक लूप है जिसमें एक रेजिस्टेंस है, इसका वैल्यू है पांच ओम, ये है तीन ओम, इधर में है दो ओम, ठीक है। और इधर में बैटरिया जो लगा हुआ है वो है एक प्लस एक माइनस, ठीक है। बैटरी से काची निकलता है बुआ? अरे बैटरी से करंट न निकलता है। बैटरी ये सब घरे लगैले है सब इन्वर्टरवा वाला, तो उससे क्या निकलता है? बैटरी से करंट विड्रॉ होता है, करंट बाहर निकलता है। एगो ई एगो और बैटरी लगा देते हैं, तो एक और बैटरी लगा दिए, ठीक है। ये मान लेते हैं हो गया है प्लस माइनस, ई हो गया है 6 वोल्ट मान लीजिए, ठीक है। तो हमसे पूछा गया कि सर्किट में करंट कितना फ्लो कर रहा होगा, इस सर्किट में what is the value of current flowing in the circuit, this close loop, find the value of current in this closed loop. तो जानते हैं बुआ क्या करेंगे, तो देखिए करंटवा किन्ने से निकलेगा, बैटरी से निकलेगा। ये जो करंट है वो बैटरी से ना निकलता है, या तो इससे निकलेगा, इससे निकलेगा। तो हम उस करंट को कंसीडर करेंगे जिसका वोल्टेज ज्यादा है। तो 6 वोल्ट वाला है ना ज्यादा, तो मान ले ऐसे तो इससे भी निकालिए तो बन जाएगा, ऐसा बात नहीं है। आप इससे भी करंट निकालिए चाहे इससे भी, किसी से भी निकाल दीजिए, लेकिन हम बोलते हैं सही करने के लिए माने आसानी से बन जाए तो पहले करंट उस बैटरी से निकालिए जो आपका, जिसका वोल्टेज ज्यादा है। तो मान लेते हैं इससे करंट निकला है आई, अब करंट ऐसे जाएगा, आई ऐसे गया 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 आया, देखें करंटवा गया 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 आया, ऐसे है ना। तो अब आइए कोशिश कीजिए जिन्ने जिन्ने करंट चलेगा हाथ पकड़ के करंटवा का आप पीछे पीछे चल दीजिए। तो करंटवा ऐसे जा रहा है ना, तो हम भी कैसे जाएंगे, हम भी करंट के साथ ऐसे जाएंगे आ ऐसे घूम के ऐसे आ जाएंगे, ठीक है। ये हम चल रहे हैं, हम कैसे करंट जैसे जैसे जा रहा हम भी उसके साथे साथे चल दिए। तो देखिए यार करंट जा रहा हम भी इधर इधर जा रहे हैं, करंट जा रहा हम भी इधर इधर जा रहे हैं। तो देखिए जब करंट जा रहा है इसके पीछे पीछे जा रहे हैं और रेजिस्टेंस आ गया तो वोल्टेज हम लेंगे माइनस आई इंटू are, तो कितना हो जाएगा माइनस माइनस आई into three. Clear? अब आइए, करंट आ रहा है, आ रहा है, हम भी पीछे पीछे, हम भी पीछे पीछे, करंट आ रहा है, हम भी पीछे पीछे, बोलिए माइनस, क्यों करंट ऐसे आ रहा है, हम भी इसके पीछे पीछे, यही वाला, ये वाला, ई वाला लगेगा, तो माइनस आई इंटू फाइव, हम भी पीछे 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 पीछे, करंट भी पीछे पीछे, करंट के पीछे पीछे आ रहे हैं। अब बैटरी का आप ये वाला प्लस वोल्टेज लीजिए कि माइनस वाला, तो हम क्या बोलेंगे, हमेशा बच्चा लोग दूर वाला लिया जाता है, एकदम इससे दूर वाला टर्मिनल, मतलब माइनस वाला, तो कितना हो जाएगा माइनस चार, मतलब ये वाला नियम हम लगा रहे हैं, माइनस चार। ऐसे आ रहा आ रहा आ रहा आ रहा, करंट आ रहा, हम भी पीछे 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 पीछे, ये देखिए रेजिस्टेंस आया, तो रेजिस्टेंस का वोल्टेज क्या होता है आई इंटू are, लेकिन करंट आ रहा है, हम भी आ रहे हैं साथ ही साथ, तो माइनस I R, तो माइनस आई इंटू टू, ठीक है। अब आइए, करंट आ रहा आ रहा आ रहा, हम भी आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, तो बताइए अपने से दूर वाला लिया जाता है, जब बैटरी आ जाएगा तो अपने से दूर वाला लिया जाता है, तो क्या हो जाएगा प्लस सिक्स, प्लस सिक्स। इस सम ऑफ जो वोल्टेज आया है वो क्या कहता है केवीएल, सम ऑफ वोल्टेज कितना होना चाहिए, वो जीरो होना चाहिए। तो कितना हो जाएगा ये minus three I minus five I और माइनस टू आई, और छह में से चार गया, प्लस दो बराबर जीरो, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट कीजिए, पांच तीन आठ दो दस, तो माइनस दस आई बराबर माइनस दो, तो माइनस से माइनस कट गया, आई बराबर दो बट्टा में दस एम्पियर। तो ये करंट का वैल्यू निकल गया कि इसमें करंट कितना फ्लो कर रहा था। तो सबसे ज्यादा जरूरी है बुआ ये सब याद रखना है, समझे। तो ये था हमारा किरचॉफ लॉ, जो कि फाइव मार्क्स में पूछने का पूरा चांस बनता है। अगला हम इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाएंगे बुआ लोग, व्हीटस्टोन। देखिए किरचॉफे का इस्तेमाल करके हम व्हीटस्टोन पढ़ेंगे कल के क्लास में, व्हीटस्टोन पढ़ाएंगे और व्हीटस्टोन के बाद मीटर ब्रिज, ठीक है। तो आज के लिए छोड़ देते हैं इतना ही बच्चा लोग, इसको पढ़िए, कल आते हैं हम व्हीटस्टोन ब्रिज लेके। Thank you students, bye bye and take care.